दोस्तों, मैं राज और RAJ INDUCTION में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है संडे और दोस्तों आपको पता होगा संडे को मैं आपका क्वेश्चन और मेरा एपिसोड चलाता हूं। दोस्तों अगर आपको भी INDUCTION से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन करना चाहते हो, जो INDUCTION कुकटॉप होती है उसके रिपेयरिंग से रिलेटेड, उसके बारे में कुछ आपको जानना है, तो आज के वीडियो के कमेंट में जाके कमेंट कर सकते हैं। अगर आपका क्वेश्चन मेरे को बेसिक लगा यानी यूनिक टाइप में लगा तो आपका क्वेश्चन को मैं उठाऊंगा और उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाऊंगा। ओके, तो सबसे पहले दोस्तों मेरे पास एक क्वेश्चन आ रहा है कि सर मेरा INDUCTION कुकटॉप का जिसका मॉडल नंबर एच डी फोर नाइन टू नाइन, उसमें ई वन का एरर कोड आ रहा है। ओके, फिर मैंने उसका कॉइल का जो हीट सेंसर निकाल दिया, फिर भी मेरा INDUCTION कुकटॉप चल रहा है, ऐसा क्यों? एक्चुअली क्या होता है दोस्तों, बहुत लोगों को जो कंफ्यूज हो जाता है, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इसलिए होते हैं कि नॉर्मल जो कॉइल में सेंसर लगी रहती है, कॉइल में एक सेंसर लगी रहती है, सेंसर को लोग बहुत कोई समझता है कि वो मेटल को सेंस करता है। मैंने बहुत सारे वीडियो में बोलते आ रहा हूँ और आज भी बोल रहा हूँ। वो दोस्तों क्या है, जो आप प्रेस आयरन देखते हो या दोस्तों समझ लो गीजर देखते हो या दोस्तों कहीं पे भी थर्मोस्टेट का जो होता है, जैसे मान लो प्रेस आयरन के अंदर में एक थर्मोस्टेट होता है, गीजर में एक थर्मोस्टेट होता है, या दोस्तों जो केक बनाने के लिए आता है ओवन, उसमें भी एक थर्मोस्टेट होता है। तो एक प्रकार का वो थर्मिस्टर है। क्लियर? अब वो क्या काम करता है? अब बहुत सारे INDUCTION में क्या होता है कि अगर उसको नहीं भी लगाओगे तो आपका INDUCTION कुकटॉप गर्म होगा। कब तक गर्म होगा दोस्तों? एक आईसी होती है, 16 पिन का हो या 20 पिन का हो INDUCTION के अंदर में, वो माइक्रो कंट्रोल आईसी है। उस आईसी के किसी भी एक पिन को उसका रेफरेंस वोल्टेज, यानी जो क्या होता है एक प्रकार का थर्मिस्टर है, उसके ऊपर हीट पड़ेगी तो वैल्यू को क्या होगा दोस्तों, क्या होगा दोस्तों, वैल्यू कम होगा। और उसके अंदर में दोस्तों क्या होता है कि 5 वोल्ट की सप्लाई जाती है और उसका एक फीडबैक यानी एक रेफरेंस वोल्टेज माइक्रो कंट्रोलर के किसी एक पिन पे दिया जाता है। तो माइक्रो कंट्रोलर आईसी को क्या होता है दोस्तों, सेंस करते रहता है कि यहाँ पे फीडबैक काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो एक्चुअली क्या होता है कि बहुत सारे INDUCTION कुकटॉप में क्या होता है कि आप उसको नहीं लगाओगे तो एरर कोड आता है। और बहुत कोई क्या करता है दोस्तों, उसको निकाल देने के बाद भी गर्म होता है। गर्म तो होगा आपका INDUCTION कुकटॉप, लेकिन 2 से 3 मिनट तक होगा, उसके बाद उसका एरर कोड मारेगा। जो आपके माइक्रो कंट्रोल आईसी में प्रोग्राम होगा ना, जैसे मान लो फिलिप्स का है, अगर उस, अ, फिलिप्स के INDUCTION में अगर टॉप सेंसर को आप निकाल दोगे तो ई वन का एरर कोड आता है। इसको आप बात को आप नोट कर लेना है। क्लियर? तो मेरे पास एक क्वेश्चन आ रहा है, क्वेश्चन क्या है थोड़ा सा यहाँ पे फोकस करेंगे। क्वेश्चन है कि सर आईजीबीटी 20 एम्पियर के जगह पे 25 एम्पियर लगा दे क्या? तो एक्चुअली क्या होता है कि बहुत सारे हमारे दोस्त हैं इसमें कंफ्यूज होते हैं कि मेरे INDUCTION कुकटॉप में 15 एम्पियर का आईजीबीटी है, आईजीबीटी उड़ गया। अब आईजीबीटी उड़ा तो वो एम्पियर को बढ़ा देते हैं, 20 एम्पियर का लगा देते हैं, 30 एम्पियर का लगा देते हैं। INDUCTION कुकटॉप का जो आईजीबीटी होता है, जो उसमें लगता है नॉर्मली दोस्तों 15 एम्पियर से लेके 30 एम्पियर तक लगता है। ठीक है, अगर मान लो कि आपके INDUCTION कुकटॉप के अंदर में 20 एम्पियर का आईजीबीटी लगा है आईजीबीटी उड़ गया, तो आपको लग रहा है कि उसका एम्पियर बढ़ा देंगे तो आईजीबीटी नहीं उड़ेगा। क्लियर? अब दोस्तों क्या होता है यहाँ पे समझना, अगर आपका INDUCTION COOKTOP होता है वो 2000 वाट में अधिकतम होता है दोस्तों 2200 वाट होता है, या दोस्तों अगर होटल लाइन का INDUCTION होता है वो 3000 वाट का होता है। तो अब नॉर्मली INDUCTION की बात करूँगा 2000 वाट में अधिकतम ब्रांड कंपनी का जो आता है जिसको क्वालिटी पीसीबी की अच्छी रहती है वो 7 से 8 एम्पियर लेता है। ठीक है, अब समझोगे सर कि हमारा आईजीबीटी 15 एम्पियर का लगा रहता है तो INDUCTION COOKTOP तो 10 एम्पियर लेता नहीं है, अधिकतम आपको लेगा तो 7 से 8 एम्पियर लेगा। तो आपको लगता होगा कि नहीं एम्पियर ज़्यादा बढ़ाने से आपका INDUCTION COOKTOP का आईजीबीटी नहीं उड़ेगा। अब यहाँ पे समझना, अभी दोस्तों जैसे क्या होता है, जैसे स्विच आप देखते हो नॉर्मली आप घर में स्विच को हम ऑन ऑफ करते हैं तो क्या होता है, आप बल्ब उससे जलाते हो या फैन को चलाते हो या कुछ और डिवाइस उससे कंट्रोल करते हो। तो आईजीबीटी क्या है दोस्तों, एक प्रकार का स्विच है। अब स्विच क्या है दोस्तों, क्या होता है कि उसमें उसके 3 पॉइंट होते हैं, एक गेट होता है, एक एमीटर होता है और एक कलेक्टर होता है। अब एमीटर और कलेक्टर दोस्तों स्विचिंग करता है, कब, जब गेट पे यहाँ पे पल्स मिलेगा पॉजिटिव के रूप में तब। अब दोस्तों जो गेट होता है उसको क्या करता है दोस्तों, स्विचिंग कराने के लिए पल्स के रूप में पॉजिटिव, फिर उसको ऑफ करने के लिए निगेटिव। लेकिन पॉजिटिव का जो टाइमिंग होता है ओके, वो थोड़ा ज़्यादा होता है निगेटिव के तुलना में। तो दोस्तों क्या होता है, अब वो आईजीबीटी कब स्विचिंग करेगा, कॉइल में करंट क्या होता है दोस्तों बन गया, करंट बनने के बाद दोस्तों क्या होता है, कॉइल एक प्रकार का इंडक्टर है। अब वो कॉइल चार्ज भी होता है और डिस्चार्ज भी होता है। अब डिस्चार्ज होता है तो उसके लिए कैपेसिटर लगा रहता है कॉइल के पैरेलल में 1200 वोल्ट का, उसका भी दोस्तों क्या होता है वहाँ पे आईजीबीटी उड़ने का उसका भी एक कारण है। अगर कॉइल में करंट बना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स बना, एक्चुअली मेरा एक कॉइल है, इसमें क्या हो गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स बन गया, ठीक है। अब फोर्स बनने के बाद में दोस्तों क्या होता है कि अब वहाँ पे मेटल रखे हैं, मेटल में क्या होगा दोस्तों, गर्म हो रहा है, कुछ भी हो रहा है मैग्नेटिक सिस्टम पे। उसके बाद डायरेक्ट INDUCTION को आप बंद कर देते हो तो क्या है दोस्तों, कॉइल में जो करंट होता है वो क्या है दोस्तों, कॉइल इंडक्टर है। वो इंडक्टर मान लो इंडक्टर के अंदर में मैं कॉइल लपेट दूँगा और इसके अंदर से मैं क्या करूँगा दोस्तों, करंट को फ्लो करूँगा, तो दोस्तों क्या होगा दोस्तों, इंडक्टर क्या होगा, चार्ज हो जाएगा। अब चार्ज हो जाएगा तो दोस्तों इसके अंदर में करंट हो जाएगा। अब वो डिस्चार्ज होने के लिए कहाँ पे जाएगा, किधर भागेगा, तो उसके लिए कैपेसिटर जो लगा रहता है वो डिस्चार्ज कर लेता है। क्लियर। अब दोस्तों उसके बाद में अब हम क्या करते हैं, माइक्रो कंट्रोलर जो आईसी होता है उसका दो पिन क्या होता है दोस्तों, फीडबैक का काम करता है। कॉइल का जो इनपुट पे वोल्टेज आता है, क्लियर, मान लो 330 वोल्टेज है तो माइक्रो कंट्रोलर आईसी को पता, पता चलता है कि यहाँ पे वोल्टेज है।
और जब दोस्तों कॉइल के में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स बनता है तो जो माइक्रो कंट्रोल आईसी को पता है कि यहाँ पे वोल्टेज है तो वहाँ पे ज़ीरो हो जाता है, तो फिर वहाँ से पल्स निकलता है। फिर जैसे कॉइल के इनपुट में वोल्टेज आता है फिर वहाँ पे वन वोल्ट हो जाएगा तो पल्स को बंद करेगा। सिस्टम थोड़ा इसका मैं जब थ्योरिकल बताऊंगा एक्चुअली काम कैसे करता है तो वो आपको ज़्यादा क्लियरिटी समझ में आएगा। तो मेन इंपॉर्टेंट क्या होता है दोस्तों, आईजीबीटी। आईजीबीटी उड़ने का कारण क्या होता है कि IGBT pulse width modulation section सही ना होना, फीडबैक का जो रेजिस्टेंस होता है वो प्रॉपर फीडबैक नहीं देता है, क्योंकि जो फीडबैक आप सोचते हो जो वन वोल्ट आता है, डेढ़ वोल्ट आता है, लेकिन उसका भी एक कारण है, वो कब आएगा कब नहीं आएगा ये भी आपको नहीं पता। इसके बारे में जब वीडियो बनाऊंगा कब आता है कब नहीं आता है तो आपको क्लियर पता चलेगा। दूसरी बात दोस्तों क्या होता है कि आईजीबीटी के emitter to emitter to collector में डायोड लगा रहता है एफ आर, और डायोड का भी बहुत बहुत वहाँ इंपॉर्टेंट होता है। तो इसके बारे में जब नॉर्मल नॉर्मल थ्योरिकल वीडियो बनाऊंगा तो कैसे काम करता है पूरी प्रैक्टिकल दिखा के, तो आपको क्लियर समझ में आएगा। क्लियर दोस्तों एक क्वेश्चन है मेरे पास, राज भाई हमारे पास एक उषा INDUCTION आया है, उसका आईजीबीटी ख़राब था, मैंने चेंज कर दिया, INDUCTION चालू हो गया, बर्तन गर्म नहीं कर रहा है और फैन का तार जहां लगा हुआ है वहां एक रजिस्टेंस ख़राब है, उसकी वैल्यू नहीं मालूम पड़ रही है, उसके बारे में कुछ बताइए। क्लियर देने वाला हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट तरीका से आपको यहाँ पे समझना है और इसको फॉलो करना है। सबसे पहले क्या होता है, आपका INDUCTION कुकटॉप का आईजीबीटी ख़राब हो गया। अब ख़राब होने के बाद में दोस्तों आप वहाँ पे दूसरा आईजीबीटी लगा दिए, अब गर्म नहीं हो रहा है। क्लियर। अब गर्म क्यों नहीं हो रहा है, तो सबसे पहले क्या होता है, जो आईजीबीटी का तीन पॉइंट होता है, एक होता है एमीटर, दूसरा होता है कलेक्टर और एक होता है गेट। तो जो गेट पे पल्स आता है पॉजिटिव के रूप में, निगेटिव के रूप में, और कलेक्टर और एमीटर को जो स्विचिंग कराने के लिए आता है, वो पल्स जो आता है एक दोस्तों उसी पल्स का ट्रैक को आपको चेक करना है सबसे पहले। वो दोस्तों क्या होता है, जो पल्स कहाँ से आता है, तो पी डब्ल्यू एम का सेक्शन है, पल्स विथ मॉड्यूलेशन सेक्शन है, उसके अंदर में तीन से चार ट्रांजिस्टर लगते हैं। अब तीन से चार ट्रांजिस्टर जो होगा दोस्तों उसमें आपका एस एम डी पैकेज में लगा है। अब वो क्या होता है दोस्तों, वहाँ पे 18 वोल्ट आता है पल्स विथ मॉड्यूलेशन को स्टैंड बाई कराने के लिए, उसको खुराक देने के लिए पावर सप्लाई से 18 वोल्ट आता है। अब जो 18 वोल्ट आता है वो पावर सप्लाई से आता है, लेकिन दोनों के बीच में ये मेरा पल्स विथ मॉड्यूलेशन हो गया, ये पावर सप्लाई हो गया, ये दोनों को कंटेक्ट कराने के लिए बीच में एक 10 ओम का रेजिस्टेंस लगाते हैं। अब रेजिस्टेंस इसलिए लगाते हैं कि अगर ये सेक्शन शॉर्ट हो जाएगा और इधर से पावर आएगा तो बीच वाला रेजिस्टेंस क्या होगा दोस्तों, हट जाएगा, तो आपका दोनों सेक्शन अलग अलग हो जाएगा। तो दोस्तों वही रेजिस्टेंस फैन के पास में लगा रहता है। क्यों? क्योंकि फैन के पास में एक 18 वोल्ट वहाँ पे आता आपको पता होगा, और वहीं से दोस्तों 10 ओम का रेजिस्टेंस लगा के पल्स विथ मॉड्यूलेशन को देते हैं। तो आपका यहाँ पे डाउट क्लियर हो गया। आप उसको चेंज करना, चेंज करने से पहले पल्स विथ मॉड्यूलेशन सेक्शन को चेक कर लेना, क्लियर। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है, क्योंकि थोड़ा सा तबीयत खराब होने की वजह से मैं ज़्यादा यहाँ पे बोल नहीं पा रहा हूँ इसके नाम से, इसलिए दिल से आप लोग की <coughs> सॉरी बोलना चाहता हूँ। फिर <coughs> फिर से दोस्तों अगले संडे को आऊँगा और जितने सारे क्वेश्चन छूट गए हैं उसका आंसर देने के लिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा दोस्तों कि वीडियो कैसे लगा। थैंक्स फॉर दोस्तों वीडियो देखने के लिए।